राम राज स्थापना होगा तब तो हम अपना मेहरानू के छोड़ दें, अपना लड़का लड़की के चिन्हल छोड़ दें।
तो नहीं है।
राम राज में कुछ है, मेहरानू के पीछे गया और मेहरानू के पीछे आया, आने के बाद एगो कह दिया कि धोबी तोरा घरे गई रहे और उतने पे छोड़ दिया।
अरे
मरे के तो हम पहले ही से मरल हैं, इसलिए कि हम नान जात में पैदा लिए हैं।
बता देते हैं।
सबसे ज्यादा छठ होता है हम लोग के बिहार में, आ गोड़ही में मेहरानू जा करके डुबकी लगाती है, गोड़ही में डुबकी, गचा गच डुबकी, आ ओकरा पीछे मर्दो जाके गचा गच डुबकी, गचा गच डुबकी।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
अरे बेहुदा, ऐसे कह दीजिए कि गढ़ैया में चला ना तनी, जाएगी नहीं हमरे।
ब्राह्मण धर्म के आड़ में किताब पढ़ने में लगे हैं। सुन रहे हैं, जो ब्राह्मण लोग हैं किताब पढ़ने लगे हैं और सिर्फ धर्म के आड़ में, और वो बीसी एस टी पत्थर पूजन करने में लगे हैं। जिस तरह से इस बात की बात करें कि यहाँ जो लाट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे छोटे समाज के लोग, गरीब समाज के लोग ही पूजा पाठ करते हैं और कुछ लोग इनकी चर्चा करते हैं। साथ ही यहाँ पे लिखा है, अगर पत्थर में प्राण डाला जा सकता है तो एक ही ब्राह्मण की मृत्यु कभी नहीं होती। मतलब अगर पत्थर में प्राण डाला जा सकता है तो किसी ब्राह्मण की मृत्यु नहीं होती। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद आपको। हम बिहार के रोहतास जिला के सासाराम के रहने वाले हैं, चेनारी प्रखंड बोला जाता है।
आते हैं और कहते हैं कि एक बिहारी सौ पे भारी इस क्षेत्र में हम दिखाई दिए तो आपको लोग छोड़कर जाना ही नहीं पसंद कर रहे।
हाँ, इसलिए पसंद नहीं कर रहे हैं ना कि सुनने में सच्चाई अच्छी लगती है, सुनने में सच्चाई अच्छी लगती है, पालन करो या ना करो उनकी मर्जी है।
हाँ। हाँ। अच्छा, हाँ।
जी, तो अभी उन लोगों को लग रहा है कि यह कहाँ से शब्द लिख दिया, यह कैसा व्यक्ति है, इसको मार देगा कोई तो मर जाएगा।
अच्छा।
अरे मरे के तो हम पहले ही से मरल हैं, इसलिए कि हम नान जात में पैदा लिए हैं।
हाँ। हाँ।
यह नान जाति इसलिए कह रहे हैं कि जो आज हमारे वोट के अधिकार से सत्ता में बैठा है, कभी मनुस्मृति के माध्यम से वही हमको नान पैदा किया है।
हाँ।
वही नान बोला है कि हम कुर्मी कोयरी अहिर गणेरी सब नान है, शूद्र है, पासी धोबी लोहार कुहार पासवान चमार दुसार डोम सब शूद्र है। इस
हाँ, चाचा ये बताइए, ये सब लटकाने से क्या फायदा? हिंदू राष्ट्र बनने जा रहा है, राम राज्य की स्थापना होने जा रही है।
राम राज स्थापना होगा तब तो हम अपना मेहरानू के छोड़ दें, अपना लड़का लड़की के चिन्हल छोड़ दें, यही ना होगा। राम राज का स्थापना होगा तो हम अपनी मेहरानू को पहले छोड़ेंगे, अपना लड़का लड़की के जानना बंद कर देंगे। यही राम राज की कहानी है। राम राज में और कुछ नहीं है। राम राज में कुछ है, मेहरानू के पीछे गया और मेहरानू के पीछे आया, आने के बाद एगो कह दिया कि धोबी तोरा घरे गई रहे और उतने पे छोड़ दिया। अरे जांच करो, बुद्धि है, बुद्धि क्यों दिया है भगवान ने?
आप भगवान राम के बारे में ऐसा कह रहे हैं?
तो क्या है, भगवान राम थे ही नहीं, भगवान राम थे ही नहीं। यदि भगवान राम थे तो ठीक है, अयोध्या में जन्मे थे, कहाँ मरे थे, कब मरे थे, का का किए, कोई है इतिहास? सम्राट अशोक का इतिहास है, चंद्रगुप्त का इतिहास है, सावित्रीबाई फूले का इतिहास है, ज्योतिबाई फूले का, ज्योतिबा फूले का इतिहास है, अंबेडकर का इतिहास है, लालू का इतिहास है, मुलायम का इतिहास है, लेकिन राम का कोई इतिहास नहीं है।
राम का इतिहास नहीं है, 500 साल बाद आ गए और आपका इतिहास ही नहीं है।
500 साल बाद कहाँ से आ गए जी?
ये तो कहियो थे ही नहीं तो आए कहाँ से? यदि थे तो आया, और जब सोमनाथ मंदिर को लूट लिया उस समय क्या कर रहे थे? सोमनाथ मंदिर नहीं उठाना चाहिए। जब होता है कि चंगेज खान ने बहुत खून की नदियां बहाई थी, राम जी काहे नहीं आ गए? जब औरंगजेब का शासन चल रहा था, राम जी काहे नहीं आ गए? यहाँ पर बहुत से ओबीसी एसटी के महिलाओं के साथ कृत्य हो रहा था, राम जी काहे नहीं आए? दक्षिण भारत में महिलाओं को नंगा चलना दिया जाता था, अस्तर नहीं ढकने का अधिकार था, वह राम क्यों मर गया था, क्यों नहीं आया वहां पर रक्षा करने के लिए? राम थे ही नहीं। यह एक ब्राह्मण द्वारा बनाई हुई कथा है कि राम थे, राम है ही नहीं है। यहाँ आपका कर्तव्य ही राम है, यहाँ आपका कर्म ही ना राम है, यहाँ संविधान ही राम है और कुछ राम नहीं।
और अभी आपने कहा संविधान ही राम है। जब भी अयोध्या के कुछ महंत हैं, अगर हम नाम लूं उनका तो paramhans das है, जो अक्सर गला काटने की बात करते हैं, आए दिन धमकी देते हैं। और उनका मैंने दूसरे दिन पिछले दिनों मैंने उनका पोस्टमार्टम करके दिखाया था, जरूर देखिएगा। और हम आपसे बात करें, वो कहता है कि अब राम राज्य आ गया है और हम अस- संविधान को बदल करके रख देंगे।
तो यही ना बतिया वो कह रहा है। वह कैसे कह, जब संविधान देश में रहता है, इस मोदी के राज में संविधान रहता है, तो वह कौन है तय करने वाला कि उसका जीभ काट देंगे और मूड़ काट देंगे? उसको तुरंत अंदर न टेल देता। उससे तो बेहतर कांग्रेस थी कि आसाराम राम रही रामपाल को जेल के अंदर डाल दिया, चूंकि विज्ञान की तीसरी आंख थी और विज्ञान के माध्यम से सभी साक्ष्य पकड़ लिया, तब कहा कि चल बाबू अंदर। आज राम रहीम बाहर है, पेरोल पर संविधान है। एगो गरीब जेल में है, उसको कभी परेल नहीं देता है, और राम रहीम से वोट लेने के लिए उसको परेल पर बाहर बेरी बेरी भेज देता है, क्योंकि उसका वोट चाहिए ना। तो सबसे बड़ा राम संविधान है, संविधान नहीं तो कुछ नहीं। और संविधान को बदल करके यह लोग ब्राह्मणवादी व्यवस्था, मनुवादी व्यवस्था लाना चाह रहे हैं, ये और हमारा ओबीसी एससी एसटी जय श्री राम करके उसके पीछे लगे हुए हैं। यदि ये लोग नहीं चेतेंगे तो 24 के बाद एगो और तनको नौकरी नहीं मिलेगा और संविधान खत्म होगा। जिस तरह से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को मारने वाला गोडसे का ही लोग पूजा करता है, यदि गोडसे में इतने दम रहे तो मियाँ के मार दिया होता, क्यों जा करके उनको मार दिया, गांधी जी को मार दिया। एगो बता दीजिए कि इन्होंने एगो ब्राह्मण को बताइए कि एगो मियाँ को मारा हो। हमारा ओबीसी एससी एसटी ही है जो करके जा करके हिंदू मुसलमान की करता है। हमारी ये माताएं हैं, ये बहनें हैं, ये जो भी हैं उम्र के हिसाब से बहन है, लेकिन इनसे भगवान के नाम में बोल दीजिएगा तो ये मूड़ी काट देंगी। हाँ, इसलिए कि सबसे ज्यादा धर्म यदि शोषण किया है तो मुसलमान महिलाओं का किया है, सबसे ज्यादा शोषण।
महिलाओं ने, सही बात।
इन लोग को पूजा करने के बेरी ठंडा नहीं लगेगा, अब बच्चे के पढ़ाई के बेरी ठंडा लगेगा, घर में काम करे के बेरी ठंडा लग जाएगा, लेकिन पूजा करे के बेरी एकदम टनाटन है, कोई दि-, कोई दिक्कत नहीं है। आपको बता देते हैं सबसे ज्यादा छठ होता है हम लोग के बिहार में, आ गोड़ही में मेहरानू जा करके डुबकी लगाती है, गोड़ही में डुबकी, गचा गच डुबकी, आ ओकरा पीछे मर्दो जाके गचा गच डुबकी, गचा गच डुबकी।
अच्छा, अच्छा, अच्छा,
अरे बेहुदा, ऐसे कह दीजिए कि गढ़ैया में चला न तनी जाएगी नहीं, हमरे के ढकेल देगी, चल जो वही में।
अच्छा।
हाँ, लेकिन धर्म के नाम पर ये लोग कहीं जाने के लिए तैयार रहते हैं, जबकि धर्म आदमी को मूर्ख बनाता है और विज्ञान आदमी को सचेत बनाता है।